Good evening to all of you बच्चों। आज मैं आपके पास एक स्पेशल रिक्वेस्ट लेके अपने सारे यूट्यूब व्यूवर्स और उनके जितने भी रिलेटिव हैं, उन सबके पास एक स्पेशल रिक्वेस्ट लेके आया हूँ। उम्मीद है कि मेरी आप इस रिक्वेस्ट को फॉलो करेंगे और ये हम सबके लिए बहुत अच्छी बात होगी, हम सबके लिए बहुत अच्छी बात होगी। और वो रिक्वेस्ट है बेटा कि we have to stop use of polythene bags. The reason behind this is कि जैसा कि आपने सुना होगा मीडिया में, अखबार में, नोटबुक्स में, क्वेश्चन पेपर में कि जो पॉलीथीन है उसका जो एक बार एनवायरनमेंट में हम उसका इनपुट कर देते हैं तो उसको डिस्ट्रॉय करना बहुत मुश्किल होता है और ये बहुत ही हार्मफुल है। लेकिन मैं आज आपको बहुत ही सिंपल तरीके से कुछ इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ कि हम समझ पाएँ कि ये हमारे लिए कितना प्रॉब्लमेटिक है पॉलीथीन बैग, चाहे वो किसी भी तरह का कोई पॉलीथीन बैग हो। और उसका एक इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये कि सपोज करो कि जो है मतलब एक पॉलीथीन बैग को आपने एनवायरनमेंट में फेंक दिया, तो लगभग वो जो पॉलीथीन का टुकड़ा है, जो उसका वॉल्यूम है, जो उसका एरिया है, वो लगभग दस जो है हज़ार सालों तक वैसे के वैसे रहेगा। बहुत थोड़ा उसका जो है लाइट की वजह से डिग्रेडेशन होता है, लेकिन उसमें भी नुकसान ही नुकसान है। उसकी वजह से जो उसका डिग्रेडेशन होगा, जो वो और जो है डिफरेंट कंपाउंड्स बनाएगा, तो मिट्टी के अंदर तमाम केमिकल्स जाएँगे। अगर आप उसको जलाते हो तो उससे जो स्मोक है वो काफ़ी टॉक्सिक होता है, पॉइजनस होता है। कभी आप पॉलीथीन को जलाइए और उसके बाद दो मिनट के लिए खड़े रहिए, उसकी जो स्मोक को आप इनहेल करते हो तो आपको अजीब सा जो है जो है फीलिंग आएगी, आपको लग जाएगा कि कुछ आपने बहुत ही गलत जो है है ना, मतलब सूंघ लिया है। ठीक है ना बेटा। तो देखो मैं आपको बता दूँ कि शुक्र मनाओ कि पुराने ज़माने में लोग पॉलीथीन के बारे में नहीं जानते थे और इसकी खोज नहीं हुई थी, नहीं तो दस हज़ार साल का मतलब ये हो गया बच्चा कि अगर मान लो कृष्ण के ज़माने में, कृष्ण के ज़माने में अगर कोई पॉलीथीन का टुकड़ा फेंका गया होता तो वो आज आपके ज़माने तक वो एज it is रहता। अब इससे बड़ा सिंपल एग्जाम्पल मैं आपको क्या बताऊँ, आपको ध्यान देना चाहिए इस बात को कि सोचिए कि कृष्ण के ज़माने में भी लोग आपकी तरह, आपकी तरह गैर जिम्मेदार होते, आपकी तरह ये जो है पॉलीथीन बैग को इतना फ्रिक्वेंटली यूज़ करते, तो शायद आज, आज हमारे पास जो है कोई भी ज़मीन ऐसी नहीं होती जो नॉन पॉल्यूटेड होती, कोई भी ज़मीन ऐसी नहीं होती जहाँ पे हम खेती कर पाते, ठीक है ना, जहाँ पे हम सब्जियाँ उगा पाते, ठीक है ना, और जहाँ पे हम मकान बना सकते। तो अभी भी वक्त है, अगर हम जितना जल्दी जाग जाएँगे ना तो उतना जल्दी हम अपने आने वाली पीढ़ियों को इस जो है एक जो है ये मतलब बहुत बड़ी महामारी को फैलने से रोक पाएँगे। और जो हमारे लिए बहुत ही आसान है, हमें कुछ नहीं करना है, बस हम सब्जी मार्केट में जाएँ तो अपना थैला लेके जाएँ, या फिर जो है दुकान से पेपर बैग की डिमांड करें, है ना, पेपर बैग उसकी जगह यूज़ कर लें, ठीक है। लेकिन किसी भी हालत में, किसी भी हालत में आप सब कसम खाइए, देखिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस जो रिपब्लिक डे से पहले पहले आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अवेयर करिए इस बारे में कि कसम खाइए कि हमें किसी भी तरह के पॉलीथीन बैग को यूज़ नहीं करना है। और इसके लिए जितनी कोशिश हो सकती है आपके तरीके, आपके तरफ से, उस कोशिश को आप इतने ज़्यादा सीरियसली उसको जो है करिए कि आप कई लोगों को न सिर्फ पॉलीथीन बैग यूज़ करने से रोक पाए, बल्कि उनको अवेयर कर पाए। और छोटा सा एग्जाम्पल जो मैंने आपको कृष्ण भगवान वाला जो पीरियड का एग्जाम्पल लिया कि किस तरीके से जो है एक इतने हज़ारों साल पहले की यूज़ की हुई चीज़ वो आपके सामने एज it is पड़ी हुई है, है ना, वो ख़राब ही नहीं हो रही है। तो सोचिए, है ना, क्या हाल होगा हमारी इस पृथ्वी का, इस खूबसूरत जो है पृथ्वी का क्या हाल होने वाला है, है ना। इसलिए बच्चा बस मैं आपसे यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उम्मीद है आप इस बात को फॉलो करेंगे, उम्मीद है आप इसको आगे अवेयर जो है लोगों को और ज़्यादा अवेयर करेंगे। Have a nice day to all of you.